नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, जिस औरतों के यह पांच नाम होते हैं वहाँ पर भयंकर बर्बादी आती है, यहाँ तक कि पूरा कुल नष्ट हो जाता है। गलती से भी किसी भी औरत का यह नाम कभी मत रखना, नहीं तो अनर्थ हो सकता है। दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि कई महिलाओं की ऐसा नाम होते हैं जिन्हें लेने पर थोड़ा अजीब तो लगता है। ऐसे में आज आपको कुछ ऐसे नामों के बारे में बताने वाले हैं जो खासकर महिलाओं की कभी नहीं हो होनी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार महिलाओं की यह नाम रखने पर या उन्हें इस नाम से बुलाने पर भयंकर बर्बादी जैसे परिणाम मिलते हैं। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, नंबर वन, गंधारी। गंधारी एक गज और महान शक्तिशाली महिला थी और उनका विवाह कौरव वंश में हुआ था, जिसके कारण उन्हें दुखों का सामना करना पड़ा और इनके सभी पुत्रों की मृत्यु हो गई थी। इसलिए कोई भी व्यक्ति गंधारी नाम किसी भी महिला का नहीं रखता और यह नाम रखना किसी को भी पसंद नहीं है। दोस्तों, नंबर टू, केकई। केकई राज परिवार से संबंध रखती थी। उसने नौकरानी के कहने पर अपने ही परिवार में भेदभाव किया, जिसके कारण दुख का आगमन हुआ। इसलिए अब कोई भी इस नाम को रखना पसंद नहीं करता। दोस्तों, नंबर तीन, मंदोदरी। मंदोदरी का अर्थ होता है दयालु, बुद्धिमान और गुणवत्ता, लेकिन यह रावण की पत्नी थी, इसलिए कोई भी अपनी बेटी का नाम मंदोदरी कभी नहीं रखता। दोस्तों, नंबर चार, मंथरा। दोस्तों, मंथरा की वजह से ही भगवान श्री राम को लक्ष्मण सीता सहित चौदह वर्ष वनवास काटना पड़ा था। कोई भी व्यक्ति अपने बेटी का नाम मंथरा कभी नहीं रखता। दोस्तों, नंबर फाइव, द्रौपदी। द्रौपदी राजकुमारी थी। इसके बाद भी लोग अपनी बेटी का नाम द्रौपदी भूल कर भी नहीं रखते, क्योंकि द्रौपदी पांच पांडवों के साथ विवाह करना पड़ा था और इसके चलते कोई भी माँ अपनी बेटी का नाम गलती से भी द्रौपदी कभी नहीं रखती। दोस्तों, अब बात करते हैं नंबर छः की। शूर्पणखा। शूर्पणखा रावण की बहन थी। इसमें कई सारे युद्ध करवाए। नाखूनों की स्वामिनी होने के कारण उसका नाम शूर्पणखा पड़ा, परंतु कोई भी माँ बाप अपनी बेटी का नाम शूर्पणखा कभी नहीं रखता। आपके क्या विचार है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।